आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Choose wrong one. इस क्वेश्चन में हमसे रॉन्ग स्टेटमेंट सेलेक्ट करने के लिए बोला है। ऑप्शन वन में दे रखा है nitrogen fixation needs anaerobic condition, so it is correct statement. जो नाइट्रोजन फिक्सेशन की जाती है वो राइजोबियम बैक्टीरिया के अंदर एक एंजाइम पाया जाता है जिसे नाइट्रोजनेस बोलते हैं, और ये नाइट्रोजनेस एंजाइम क्या है कि, अ, एट, एट द प्रेजेंट या फिर in the presence of molecular oxygen inactive हो जाता है, या फिर वहाँ पर ये कैटालिटिक एक्टिविटी परफॉर्म नहीं कर सकता है। इसलिए जो लेग हीमोग्लोबिन होता है वो O2 स्कैवेंजर की तरह कार्य करता है और इस O2 को वहाँ से रिमूव कर देता है और एनारोबिक कंडीशन बनाता है ताकि कि नाइट्रोजन फिक्सेशन हो सके। ऑप्शन सेकंड में दे रखा है ATP that is used in nitrogen fixation comes from respiration of host cell, so it is also correct. जो नाइट्रोजन फिक्सेशन होता है उसमें नाइट्रोजन के लिए दो अमोनिया बनते हैं, एक नाइट्रोजन के मॉलिक्यूल से दो अमोनिया बनते हैं और इसके लिए 16 एटीपी की रिक्वायरमेंट होती है। तो इतना हाई अमाउंट में जो एटीपी की रिक्वायरमेंट होती है वो इसे होस्ट सेल से प्राप्त होती है। ऑप्शन थ्री है amides serve as protein precursor, key compound for nitrogen transport and storage, so it is also correct. जो एमिड्स होते हैं वो क्या होते हैं, डबल एनिमेटेड कीटो एसिड होते हैं और उसमें नाइट्रोजन ज़्यादा पाई जाती है compare to normal amino acid, और वही क्या होते हैं कि प्रोटीन के प्रिकर्सर भी होते हैं, इसलिए ये स्टेटमेंट करेक्ट है। ऑप्शन फोर के अंदर दे रखा है एमिड्स है low nitrogen to carbon ratio, so it will be incorrect, क्योंकि जो एमिड्स होते हैं उसके अंदर दो एमिन ग्रुप पाए जाते हैं, एमिनो ग्रुप जो होते हैं उसके अंदर दो होते हैं, और नॉर्मल जो एमिनो एसिड होते हैं उसके अंदर क्या होता है कि एक तो एमिन ग्रुप होता है और एक कार्बोक्सिल ग्रुप होता है, इसलिए इसके अंदर कम होते हैं नाइट्रोजन और इसके अंदर और ज़्यादा होते हैं। सो, इसमें लिख रखा है एमिड्स है और low nitrogen to carbon ratio, so it will be incorrect. इसमें जो नाइट्रोजन टू कार्बन रेशियो होता है वो हाई होता है, that's why this statement is wrong. So answer for this question will be option four.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।